आप लोगों को अगर पता नहीं है कि एक वेटिंग टिकट कैसे कंफर्म होता है, कैसे आप लोग जान पाओगे कि ये टिकट इतना वेटिंग है, ये कंफर्म होगा कि नहीं, आप लोग श्योर हो सकते हो। इस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिए, आपको आप लोगों को पता चल जाएगा कि एक टिकट कैसे कंफर्म होगा, वेटिंग टिकट आप लोग जान पाओगे इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो में बने रहिए। तो चलिए देखते हैं। पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है, उसमें train booking dot C S C cloud dot in, ये सी एस सी का है। आप, आप लोग अगर पर्सनल आईडी से काट रहे हो कोई इंडिविजुअल, तो अपना आईडी लॉगिन करके सेम प्रोसेस से कर सकते हो। तो हम लोगों का सी एस सी से दिखाऊंगा मैं आज। तो ये सी एस सी का खुल गया, मैं लॉगिन करूंगा। उसके बाद ये देखिए एक पॉपअप आ रही है। ये जो पॉपअप है इसमें क्या करूँ और क्या नहीं करूँ, मतलब डोज एंड डोंट्स। तो ये एक्चुअली आप लोगों को सेंटर में हैंगिंग करके रखना है। आप लोगों को आप लोग क्या करना है, मतलब must ensure transaction is done with the complete consent of customer. Customer के कॉन्सेंट लेकर ही आप ट्रांजेक्शन करिए, ये आप लोग करिए। और आईडी प्रूफ रखना ज़रूरी है कस्टमर का। आप कोई भी अगर टिकट काटने जा टिकट काटने आ रहे हैं आपके सेंटर में, तो आपको आईडी प्रूफ रखना है। सिक्स मंथ तक वो आईडी प्रूफ आपके सेंटर में रखना है। अगर कोई भी I R C T C का अगर कोई भी ऑफिसर आते हैं आपके सेंटर पे, तो पाँच हज़ार तक की जुर्माना लग सकती है अगर ये नहीं करोगे तो। तो आप लोग ये देखिए और भी है, ये सब कुछ आप लोग पढ़ लीजिए। और टिकट में आपको कस्टमर ओरिजिनल जो टिकट है वही प्रिंट आप लोगों को कस्टमर को देना है। और कस्टमर के कॉन्सन लेके ही आपको टिकट कैंसिल करना है, या फिर टी डी आर फाइल करना हो तो कस्टमर के कॉन्सन लेके ही टी डी आर फाइल करना है, नहीं तो आपको पाँच हज़ार तक के जुर्माना लग सकते हैं। और क्या नहीं करे ये भी आप लोग पढ़ लीजिए, इसमें सब कुछ डिटेल्स दे रखा है। कोई भी गलती मत करिए आप टिकट काटते वक्त। उसके बाद सबमिट करिए। उसके बाद मैं एक रूट सेलेक्ट करता हूँ, फकीराग्राम से अगरतला।
तो इसमें देखिए से छब्बीस तारीख, तो उनतीस तारीख को मैं देखूंगा। चार्ज ट्रेन पे क्लिक कर दिया मैंने। करने के बाद मैं स्लीपर में देखूंगा, तो स्लीपर में देखिए नाइनटीन है वेटिंग, अभी वेटिंग नाइनटीन में है। तो ये टिकट confirm होगा कि नहीं आप लोग Kaise Jan paoge कि मैं ये वेटिंग टिकट काटूंगा तो उनतीस तारीख को ये confirm होगा कि नहीं। तो आप लोग एक काम कीजिए, न्यू टैब ओपन कीजिए, इसमें टाइप कीजिए trainman. इसका एक ऑफिशियल ऐप भी है मोबाइल, वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है I R C T C का, ऑथराइज ऑथराइज एक ऐप भी है और ये वेबसाइट भी है। देखिए I R C T C authorise partner, ये कोई थर्ड पार्टी ऐप नहीं है या फिर लिंक नहीं है, ये डायरेक्ट I R C T C का है। तो मैं इसमें जाके आप लोगों को चेक करना होगा सेम रूट। आप यहाँ देखिए, ये देखिए फकीराग्राम टू अगरतला उनतीस तारीख, ठीक है, उनतीस नवंबर। तो मैं यहाँ फकीराग्राम, उसके बाद अगरतला, उसके बाद डेट देखिए उनतीस नवंबर है, तो मैं उनतीस नवंबर ही सेलेक्ट करूँगा। ये देखिए मैंने चार्ज कर दिया। उसके बाद ये देखिए ट्रेन स्लीपर में सेलेक्ट किया था, इसमें देखिए अट्ठासी परसेंट चांस दिखा रखा है confirm होने का। तो आप लोगों को अगर छियासी, पचासी, सत्तासी, मतलब अट्ठासी, सत्तासी अगर मान लो कि आपका टिकट सत्तासी परसेंट वेटिंग दिखा रहा है, मतलब चांस दिखा रहा है confirm होने का, तो वो टिकट आप लोग बिंदास काट सकते हो। मैं निन्यानवे परसेंट श्योर बोलता हूँ कि वो टिकट confirm हो जाएगा। तो मैं ये काटूंगा टिकट, वेटिंग टिकट ही काटूंगा। ये देखिए और एक attention dear dear Philly, for any refunds of cancel tickets customer O T P verification is mandatory, hence hence we are requested to verify the customer mobile at the time of self cancellation or train cancellation or waiting cancellation or T D R to get refund immediately. Note दे रखा है एक, for O T P verification enter correct mobile number while doing booking. Booking के टाइम आप लोग करेक्ट मोबाइल नंबर दीजिए। और ये ओ टी पी वेरीफाई देखिए पहले तीस दिन तक था, अभी सी एस सी का ये शायद है, ये नोटिफिकेशन दिया हुआ है बीस दिन के अंदर आपको अगर कोई भी टिकट कैंसिल हो तो ओ टी पी वेरीफाई आपको बीस दिन के अंदर ही करना ज़रूरी है। मतलब जब टिकट कैंसिल हो जाए उसके बाद बीस दिन के अंदर ही आपको ओ टी पी वेरीफाई कर लेना होगा।
पहले एक मंथ था, अभी बीस दिन कर दिया। तो बीस दिन के अगर आपको कोई भी टिकट अगर कैंसिल हो जाए, वेटिंग टिकट हो या आप खुद कैंसिल करते हो, तो बीस दिन के अंदर आप लोगों को ओ टी पी वेरीफाई करना होगा। उसके बाद ही जाके आपको रिफंड पैसा मिलेगा। मेरा चार पैसेंजर है, मैं ऐड कर रहा हूँ पैसेंजर को, इसमें एज डाल दिया, जेंडर, ऐड पैसेंजर। मेरा चार पैसेंजर ऐड हो गया। अभी मैं इसको टिकट काट के दिखाऊंगा आप लोगों को। बोर्डिंग पॉइंट आप लोग अगर आप चेंज करना चाहते हो तो चेंज कर सकते हो, या फिर नो कर दीजिए, या फिर आप लोग टिकट अगर कंफर्म हो जाए, टिकट निकल आए, उसके बाद भी आप लोग बोर्डिंग चेंज कर सकते हो। अभी पोर्टल अपग्रेड किया हुआ है, तो इसमें कस्टमर का सही मोबाइल नंबर आप लोग डाल दीजिए। आपका मोबाइल नंबर कई कई रियली एक करते हैं कि खुद का मोबाइल नंबर देते हैं ओ टी पी के लिए, तो ये चीज़ आप पहले भी मैं बोल चुका हूँ। उसमें डोट्स एंड डोंट्स दिया हुआ है, आप लोग कस्टमर का ही मोबाइल नंबर डालिए। और एक चीज़ मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, आप लोग अगर वेटिंग टिकट काटने जाओगे तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए, आपको ऑटो अपग्रेडेशन ज़रूर सिलेक्ट कीजिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा, कस्टमर को भी फ़ायदा होगा ये ऑटो अपग्रेडेशन वाला। आप लोग अगर स्लीपर में काट रहे हो, कोई भी टिकट काट रहे हो, तो अगर ऑटो अपग्रेडेशन सेलेक्ट करते हो तो आपका वेटिंग अगर कंफर्म नहीं हुआ तो कोई भी एक डब्बे में या फिर एसी टिकट में आपका स्लीपर का भाड़ा में एसी में भी आपका टिकट कंफर्म हो सकता है, मतलब होने का बहुत चांस है। तो आप लोग अगर वेटिंग टिकट काटते हो तो ऑटो अपग्रेडेशन सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद ये देखिए कंफर्म कर दिया मैंने। उसके बाद पे नाउ पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद ये page C S C wallet में रिडायरेक्ट कर देगा, तो आपका जो पासवर्ड है सी एस सी का पासवर्ड डालिए, वैलिडेट कर दीजिए। उसके बाद वॉलेट पिन डालिए तो पेमेंट हो जाएगा। उसके बाद देखिए I R C T C का I D तो उधर ऊपर आ गया। उसके बाद I R C T C का पासवर्ड, उसके बाद जो मोबाइल नंबर लिंक है ये I R C T C I D में, वो मोबाइल नंबर में एक ओ टी पी जाएगा, वो ओ टी पी इधर डाल दीजिए। और उसके बाद जो कैप्चा दिख रहा है नीचे, उस कैप्चा को इधर डाल दीजिए ध्यान से। अगर कैप्चर अगर सही नहीं लग रहा है तो साइड में राइट साइड में रिफ्रेश बटन है, रिफ्रेश करके आप कैप्चा चेंज करके भी कर सकते हो। उसके बाद सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद ये देखिए आपका टिकट, ये देखिए congratulation you have successfully booked your ticket. अभी टिकट बुक हो गया।
अब थोड़ी देर बाद टिकट प्रीव्यू हो जाएगा। उसके बाद ये जो प्रिंट का सिंबल है ऊपर, उसको क्लिक करके आप लोग कस्टमर को या फिर खुद का टिकट हो तो पिन कर सकते हो, करके रख सकते हो। कैसा लगा मेरा ये वीडियो? अगर वीडियो को ज़रा से भी आपको हेल्पफुल लगा हो तो मेरा वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मेरे चैनल पे ऑलरेडी I R C T C का बहुत सारा वीडियो है, आप लोग मेरे चैनल को विजिट करके देख सकते हो सभी वीडियो। बहुत सारा है वीडियो मेरे, I R C T C का है, ट्रांसपोर्ट का है, बहुत सारा वीडियो है, देख सकते हो आप लोग जाके। और अगर मेरा ये चैनल है, चैनल पर अगर आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसको ऑल नोटिफिकेशन पे सेलेक्ट कर दीजिए। Thanks for watching my video.